राधे राधे एवरीवन, आप सभी को हरियाली तीज की बहुत बहुत बधाइयाँ। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि हरियाली तीज के दिन हम लड्डू गोपाल जी की सेवा कैसे करते हैं। देखिए, हरियाली तीज का जो दिन होता है ना, वो भगवान श्री कृष्ण जी के लिए, हमारे लड्डू गोपाल जी के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। हरियाली तीज के दिन बड़े लाड दुलार से हम अपने लड्डू गोपाल जी की सेवा करेंगे। सबसे पहले तो लड्डू गोपाल जी को सुबह सुबह हम जब स्नान कराएँगे ना, तो लड्डू गोपाल जी को हम दही से स्नान कराएँगे। दही से स्नान कराने से लड्डू गोपाल जी को शीतलता भी मिलेगी और लड्डू गोपाल जी बिल्कुल सोने की तरह चमक उठेंगे। तो आप भी अपने लड्डू गोपाल जी को हरियाली तीज के दिन दही से ज़रूर स्नान कराइएगा। आप चाहें तो आप पंचामृत से भी स्नान करा सकते हैं या पंचामृत से ना करा पाए तो सिर्फ़ दही से स्नान करा सकते हैं, या फिर आप चाहें तो आप कच्चे दूध से भी स्नान करा सकते हैं। तो यहाँ पर हमने लड्डू गोपाल जी को दही से खूब मसल मसल के स्नान कराया है। उसके बाद फिर हम शुद्ध जल से लड्डू गोपाल जी को स्नान करा देंगे और सुबह हमें वैसे ही उठाना है जैसे हम रोज़ाना लड्डू गोपाल जी को उठाते हैं, उसी तरह से उठा के और सुबह हम दूध पिला देंगे लड्डू गोपाल जी को। उसके बाद हम स्नान कराएँगे और स्नान कराने के बाद फिर लड्डू गोपाल जी का सुंदर सा हम श्रृंगार कर देंगे और जिस जल में आपने स्नान कराया है वो आप पौधों में डाल सकते हैं। अब देखिए, हरियाली तीज के दिन आप लड्डू गोपाल जी को ऐसी पोशाक पहनाइएगा जिसमें हरा रंग ज़रूर हो, कलरफुल सी सुंदर सी पोशाक लड्डू गोपाल जी को पहना दीजिएगा। चंदन सेवा हमें ज़रूर देनी है, चंदन से आप श्रृंगार कर सकते हैं या आप वैसे चंदन लगा सकते हैं। इसके साथ ही हम इत्र ज़रूर लगाएँगे। आप हो सके तो इत्र की मालिश कर दीजिएगा, नहीं तो आप इत्र लगा दीजिए। इत्र सेवा प्रदान करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इस टाइम पर ना थोड़ी खुशबू, मतलब थोड़ी सी ना स्मेल होती है मौसम में, तो आप इत्र ज़रूर लगाइएगा। उसके बाद लड्डू गोपाल जी को दर्पण सेवा देंगे, दर्पण दिखाएँगे और फिर हम लड्डू गोपाल जी की पूजा करेंगे। पूजा हमें लगभग वैसे ही करनी है जैसे हम रोज़ाना लड्डू गोपाल जी की पूजा करते हैं। बस ये है कि त्योहार का दिन है तो थोड़ी हैवी ड्रेस पहनाएँगे लड्डू गोपाल जी को, साथ में फूल लेके ज़रूर आएँगे हम लड्डू गोपाल जी के लिए, क्योंकि सावन के महीने में ना फूल बहुत मिलते हैं और अच्छे भी लगते हैं, तो फूल ज़रूर लेके आइएगा। और लड्डू गोपाल जी को इस दिन लकड़ी वाली, बाँस वाली बांसुरी दीजिएगा। तो यहाँ पर बाँस की बांसुरी हमने लड्डू गोपाल जी के पास रख दी है। धूप दीप जलाकर हम लड्डू गोपाल जी की पूजा करेंगे। तीज के दिन ना आप अपने पूरे मंदिर को बहुत अच्छे से साफ कीजिएगा। हो सके तो हरे रंग का आसन बिछाइए, खूब सारे फूलों से अपने मंदिर को सजाइएगा। सभी देवी देवताओं को इस दिन आप फूल ज़रूर समर्पित कीजिएगा, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि सावन के महीने में ना बारिश बहुत होती है और मौसम में हल्की सी स्मेल रहती है। अगर फूल सेवा प्रदान करते हैं ना तो उससे फिर खुशबू बनी रहती है। तो यहाँ पर खूब सारे फूल हमने लड्डू गोपाल जी के आसपास रखे हैं ताकि लड्डू गोपाल जी महकते रहें। और इसके साथ ही आप तीज के दिन बढ़िया बढ़िया पकवान बनाइएगा। और वैसे तो देखिए हमारे यहाँ पर तो तीज के दिन घेवर का बहुत ज़्यादा महत्व रहता है। लड्डू गोपाल जी के लिए आप हो सके तो घर पर ही घेवर बना लीजिए, बहुत आसानी से बन जाता है और सच मानिए बाज़ार से जो घेवर लाते हैं ना उससे ज़्यादा टेस्टी लगता है। हो सके तो लड्डू गोपाल जी के लिए घर पे घेवर बना लीजिए, लेकिन अगर आप घर पे घेवर नहीं बना सकते हैं तो बाज़ार से भी आप लड्डू गोपाल जी के लिए घेवर ला सकते हैं। कुल मिला के तीज के दिन आप लड्डू गोपाल जी को घेवर का भोग ज़रूर ज़रूर लगाइएगा, क्योंकि भाई तीज जो है, सावन जो है वो घेवर का ही त्योहार होता है। और अगर घेवर ना भी बना पाए तो कोई भी आप मिठाई बना सकते हैं। आप चाहे आप चूरमा, हलवा, खीर, कोई भी मिठाई बना के लड्डू गोपाल जी को भोग लगा दीजिएगा। फिर हम लड्डू गोपाल जी की आरती उतार लेंगे। और देखिए तीज का जो त्योहार होता है ना, वो झूला झूलने का त्योहार होता है। तो आप भोग लगाने के बाद लड्डू गोपाल जी को झूला ज़रूर झुलाइएगा। तो वैसे तो सावन में आप पूरा सावन ही लड्डू गोपाल जी को झूला झुला सकते हैं, लेकिन तीज के दिन हमें झूला ज़रूर झुलाना होता है अपने लड्डू गोपाल जी को। तो हमने लड्डू गोपाल जी का झूला यहाँ पर लगा दिया है। अभी लड्डू गोपाल जी को इसमें विराजमान करके लड्डू गोपाल जी को झूला झुला देंगे। तो देखिए हमारे लड्डू गोपाल जी लग रहे हैं ना, बहुत ही सुंदर से झूला झूलते समय। तो आप भी अपने लड्डू गोपाल जी को झूला ज़रूर झुलाइएगा। अगर आपके पास झूला नहीं है तो कोई बात नहीं, आप दरवाजे में चुनरी लगा के या साड़ी डाल के किसी तरह भी झूला बना सकते हैं। झूला बनाना बहुत आसान होता है, आप दो रस्सी टांग के भी झूला बना सकते हैं, लेकिन लड्डू गोपाल जी को झूला आप ज़रूर झुलाइएगा, क्योंकि लड्डू गोपाल जी बाल स्वरूप है और बच्चे को झूला झूलना बहुत अच्छा लगता है। तीज तो वैसे भी झूले का त्योहार है, तो हम बहुत प्रेम से लड्डू गोपाल जी को झूला झुलाएँगे और घर के सभी सदस्य बारी बारी लड्डू गोपाल जी को झूला ज़रूर झुलाएँ। लेकिन जब बच्चे झूला झुलाए ना तो आप थोड़ा उनके पास रहिएगा, क्योंकि बच्चे शरारत ज़रूर करते हैं, कहीं लड्डू गोपाल जी को गिरा ना दे, इस बात का आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि हमारे लड्डू गोपाल जी भी बहुत चंचल हैं। तो आप साथ में ही खड़े रहिएगा और सूर्यास्त होने से पहले पहले आप लड्डू गोपाल जी को झूला झुला दीजिएगा। आप चाहें तो सुबह शाम दोनों समय आप लड्डू गोपाल जी को झूला झुला सकते हैं। तो भाई तीज के दिन हम लड्डू गोपाल जी को झूला झुला देंगे और आप खुद भी तीज के दिन झूला ज़रूर झूलिएगा। और उसके बाद शाम को भी हम लड्डू गोपाल जी को बहुत बढ़िया सा भोग लगा देंगे। रात को सोने से पहले लड्डू गोपाल जी की जो पोशाक है वो चेंज कर देंगे और फिर लड्डू गोपाल जी को दूध पिला के हम सुला देंगे। तो फिर हम वैसे ही सेवा करेंगे जैसे हम रोज़ाना सेवा करते थे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से बहुत सरल तरीके से हमें तीज के दिन लड्डू गोपाल जी की सेवा करनी है। आपको लड्डू गोपाल जी की सेवा का ये तरीका कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, वीडियो आपके लिए थोड़ी बहुत भी यूजफुल हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।